जिंदगी मेहनत करने वालों को कभी निराश नहीं करती। इसका बेहतरीन उदाहरण है रमेश बाबू, जो पूरे देश में Billionaire Barber के नाम से मशहूर है। एक साधारण सा नई आज Rolls Royce में घूमता है और करोड़ों का मालिक है। कैसे एक साधारण सा बना करोड़पति, जानने के लिए पढ़िए। रमेश बाबू ने अपने जीवन की शुरुआत कर्नाटक के बैंगलोर शहर में एक गरीब परिवार में हुई थी। परिवार में माता पिता थे। पिता का ब्रिगेड रोड में एक छोटा सा सैलून था, जहां वे नई का काम करते थे। लोगों के बाल काटकर जो भी आमदनी होती, उसी से परिवार चलता था। रमेश बाबू जब मात्र सात वर्ष के थे, तब उनके पिता का असमय निधन हो गया। पिता का साया सिर से हट जाने के कारण उनके परिवार को आर्थिक परेशानियों ने आ घेरा। अब बच्चों के पालन पोषण के लिए रमेश बाबू की मां लोगों के घरों में काम करने लगी। वे खाना बनाती, बर्तन मांजती, घर की साफ सफाई का काम करती। सैलून बंद पड़ गया था। ऐसे में रमेश बाबू की मां ने सोचा कि सैलून रमेश बाबू के चाचा को दिया जाए ताकि वहां से कुछ कमाई हो सके। रमेश बाबू सैलून चलाने लगा और कमाई में से पांच रुपए अपनी भाभी को देने लगा, लेकिन अब भी कमाई पर्याप्त नहीं थी। घर की आर्थिक स्थिति दिन पर दिन बिगड़ती जा आर्शी थी। रमेश बाबू उस समय मिडिल स्कूल में पहुंच चुके थे। घर के हालत सुधारने के लिए उन्होंने छोटे मोटे काम करना शुरू कर दिया। वे अखबार बांटते, लोगों के घरों में दूध लेकर देते और को भी काम हाथ में आता उसे करते। जो भी आय होती उसे अपनी मां के हाथ में दे देते। दिन इसी तरह गुजर रहे थे। रमेश बाबू इसी तरह काम करते हुए स्कूल की पढ़ाई कर रहे थे। अब वे दसवीं को परीक्षा उत्तीर्ण कर ग्यारहवीं कक्षा में पहुंच चुके थे। उन दिनों मान और उनके चाचा में सैलून के काम को लेकर अनबन होने लगी थी। एक दिन अनबन ने झगड़े का रूप ले लिया। झगड़ा इतना बड़ा कि चाचा ने उन्हें सैलून की कमाई से होने वाली आमदनी से पांच रुपए देना बंद कर दिया। तब रमेश बाबू ने मां से कहा कि वे अपने पिता का सैलून चलाना चाहते हैं। मां यह नहीं चाहती थीं। उनकी रमेश बाबू से बड़ी उम्मीदें जुड़ी हुई थीं। वे उन्हें पढ़ाई जारी रखने के लिए समझाने लगी कि तब रमेश बाबू ने मां को आश्वासन दिया कि वह पढ़ाई भी जारी रखेंगे और सैलून का काम भी देखेंगे। मां मान गई। जो थोड़ी बचत उनकी मां ने की थी, उसी से वर्ष उन्नीस में सैलून को फिर से शुरू किया गया। सैलून का नाम रखा गया इनर स्पेस रखा। काम में मदद के लिए रमेश बाबू ने दो लोग रख लिए और इस तरह सैलून का शुभारंभ हुआ। काम आसान नहीं था और रमेश बाबू कई समस्याओं से जूझ रहे थे। चूंकि उन्हें खुद बाल काटना नहीं आता था, इसलिए सैलून का काम वर्कर के भरोसे चल रहा था। आखिरकार रमेश बाबू को समझ आ गया कि अधिक दिनों तक दूसरों के भरोसे नहीं रहा जा सकता। उन्होंने बाल काटना सीखा और स्वयं सैलून में बाल काटने लगे। उसके बाद से वे बार्बर नाम से जाने जाने लगे। उन्होंने सैलून में अपनी पूरी मेहनत झोंक दी। वे देर रात तक वहां काम किया करते थे। मेहनत रंग लाई और सैलून अच्छा चलने लगा।
बारहवीं तक वे स्कूल जाते रहे। उसके बाद इलेक्ट्रॉनिक्स में डिप्लोमा कोर्स में एडमिशन लिया, लेकिन सैलून के काम के कारण उन्होंने पढ़ाई पूरी तरह छोड़ दी। वह उन्नीस आ चुका था। रमेश सैलून से ठीक ठाक आमदनी कर रहे थे। घर खर्च में कोई परेशानी नहीं थी। धीरे धीरे वे बचत भी कर रहे थे। एक दिन उनका एक रिश्तेदार उनके पास आया। वह कार से आया था। उसकी कार देखकर रमेश बाबू ने भी कार खरीदने का मन बना लिया। उन्होंने जल्द ही Maruti Omni Maruti Omni finance करवा ली। यह कार उन्होंने स्टेटस सिंबल के तौर पर ली थी और इसे खरीदने में अपनी बचत लगा थी और खुद पर लोन भी चढ़ा लिया था। कुछ दिनों बाद उन्हें अपनी गलती का एहसास हुआ जब उनका बजट बिगड़ने लगा। वे कार बेचने की बात सोचने लगे।
एक दिन नंदिनी अक्का, जिनके घर उनकी मां काम किया करती थी, ने उन्हें सुझाव दिया कि कार बेचने की जगह किराए पर दे दे, इससे आमदनी भी हो जाएगी और कार का लोन भी चुक जाएगा। रमेश बाबू को ये बात जंच गई। नंदिनी अक्का ने उन्हें कार रेंटल बिजनेस के बारे में कुछ मूलभूत जानकारी दी और अपनी जान पहचान के कुछ लोगों से मिलवाया। उन्नीस सौ चौरानवे का साल था और रमेश बाबू की कार कंपनी शुरू हो गई थी। यह कार रेंटल कंपनी थी, जहां वे कार किराए पर उपलब्ध करवाते थे। उन्होंने अपनी कंपनी का नाम रखा रमेश टूर ट्रैवल्स रखा। इंटेल वह पहली कंपनी जिसे उन्होंने कार किराए पर दी। धीरे धीरे उनका कार रेंटल बिजनेस पटरी पर आ गया और उनकी धीरे धीरे कारों की संख्या बढ़ने कही। 2004 आते आते उनके पास सात कारें हो चुकी थी। वे लगातार कारों की संख्या बढ़ाकर अपना काम बढ़ाने की कोशिश कर रहे थे, लेकिन कार रेंटल बिजनेस में प्रतिस्पर्धा बहुत अधिक थी। इस कारण पूरी मेहनत के बाद भी रमेश बाबू का बिजनेस उस तरह से तरक्की नहीं कर पा रहा था जैसा वे चाहते थे। उनका कस्टमर बेस भी अधिक नहीं था। वे अपना कस्टमर बेस बढ़ाने के लिए सोच विचार करने लगे। उस समय कार रेंटल बिजनेस में luxury cars बहुत कम हुआ करती थी। जो थी भी, उनकी हालत बहुत अच्छी नहीं थी। रमेश बाबू इस मार्केट गैप को भांप गए। उन्होंने ब्रांड न्यू मर्सिडीज खरीदकर लग्जरी कार सेगमेंट में उतरने का इरादा कर लिया। निर्णय जोखिम से भरा था। लोगों ने उन्हें समझाने की बहुत कोशिश की, लेकिन रमेश बाबू अपने इरादे पर अडिग रहे। उन्होंने सोच लिया था कि यदि घाटा हुआ तो वे अपनी कार बेचकर घाटे को क्षतिपूर्ति कर लेंगे। उन्होंने बैंक से लोन लेकर 42 लाख की ब्रांड न्यू Mercedes Benz खरीद ली। उन दिनों किसी भी ट्रेवल एजेंसी के पास नई luxury cars नहीं थी। ऐसे में बड़ी बड़ी कंपनी रमेश बाबू से कार रेंट पर लेने लगी। फिर रमेश बाबू कभी रुके नहीं और तरक्की की राह में आगे बढ़ते चले गए।
उन्होंने कई लग्जरी कार खरीदी। 2004 की सात कारें 2014 तक 200 हो गई, जिसमें 75 लग्जरी कारें भी शामिल थी। रमेश बाबू Rolls Royce खरीदने का सपना देखा करते थे। वर्ष 2011 में उन्होंने अपना ये सपना भी पूरा किया। Rolls Royce कार रखने वाली उनकी पहली और एकमात्र कार रेंटल कंपनी है। आज उनकी कंपनी के पास तकरीबन 400 कारें हैं, जिसमें Rolls Royce, Audi, BMW, Mercedes जैसी कई luxury cars का जखीरा शामिल है। उनकी कार सर्विस का एक दिन का न्यूनतम किराया रू शून्य एक शून्य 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 और अधिकतम रू शून्य पचास शून्य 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 है। luxury car service प्रारंभ करने के बाद से कई बड़ी कंपनियों के अलावा नामचीन फिल्म स्टार्स भी उनके क्लाइंट लिस्ट में शामिल हो गए हैं। अमिताभ बच्चन, ऐश्वर्या राय, शाहरुख खान जैसे सेलिब्रिटी ने उनकी कार सर्विस ली है। रमेश टूर एंड ट्रेवल्स का हेड ऑफिस बैंगलोर में है और चेन्नई और दिल्ली में कंपनी की शाखाएं हैं। धीरे धीरे कंपनी अपने व्यवसाय का विस्तार देश के अन्य शहरों में भी करने की योजना बना रही है। उनका पहला टारगेट विजयवाड़ा है। उसके बाद वे हैदराबाद में अपनी कारों को दौड़ाना चाहते हैं। आज रमेश बाबू की नेटवर्थ दो बिलियन डॉलर है। कभी तंगहाली में जीवन गुजारने वाले रमेश बाबू नाम का नई आज Rolls Royce जैसी कार का मालिक है और अरबों में खेलता है। यह सब उन्होंने हासिल किया अपनी मेहनत, जुनून, लगन और आत्मविश्वास के दम पर। आज पैसों की उन्हें कोई कमी नहीं, फिर भी वे बड़ी अफागी से अपना जीवन गुजारते हैं। अपना सैलून का काम उन्होंने आज भी बंद नहीं किया है। उनका मानना है कि वे आज जो जो कुछ भी हैं, अपने सैलून की वजह से हैं। करोड़पति होने के पहले वे खुद को एक बाबा मानते हैं। आज भी रोज वे अपने सैलून पर सामान्य कीमत पर लोगों के बाल काटते हैं और कहलाते हैं Billionaire Barber. दोस्तों, आपको Ramesh Babu billionaire barber motivational success story in Hindi कैसी लगी? आप अपने कमेंट्स के द्वारा हमें जरूर बताएं। पोस्ट पसंद आने पर लाइक और शेयर करें। ऐसे ही real life success story in Hindi पढ़ने के लिए Silvassa_Locals को सब्सक्राइब कर लें। Thanks.